अगर आप किसी GATE के ऐसे एस्पिरेंट से जो GATE में अच्छी रैंक नहीं लाया उससे ये पूछेंगे कि यार भाई दोस्त ऐसा क्या हुआ Exam में कि तुम्हारी रैंक नहीं आई, तो other than all the reasons वो डेफिनेटली एक बात बोलेगा, वो ये आपको जरूर बोलेगा कि पता नहीं यार आता हुआ क्वेश्चन था Exam में सॉल्व नहीं हुआ, Exam के बाहर आके देखा तो सॉल्व हो गया। I am sure ये एक्सपीरियंस इवन आपने खुद किया होगा कभी ना कभी किस पॉइंट ऑफ टाइम पे। और इसका बेसिक सा रीजन है, it's not a rocket science, बहुत बेसिक रीजन है। जब भी आप किसी प्रेशर सिचुएशन में होते हैं, पैनिक सिचुएशन में होते हैं, जब आप एंशियस हो रहे होते हैं, घबरा रहे होते हैं, उस वक्त जो आपकी एनालिटिकल स्किल्स हैं वो शायद बहुत अच्छे से काम नहीं करती हैं। हम सब जानते हैं प्रेशर सिचुएशन में अच्छे अच्छे लोगों के हाथ पैर फूल जाते हैं। पॉइंट ये है कि क्या आप रेडी हैं उस प्रेशर सिचुएशन के लिए, उस प्रेशर सिचुएशन में इजी क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए भी आप रेडी हैं या नहीं? मैं आपको बताता हूं, मैक्सिमम aspirants रेडी नहीं है। आते हुए अच्छे क्वेश्चंस को प्रेशर के वजह से गलत पढ़ेंगे, गलत समझेंगे, कुछ ना कुछ गलतियां वो करेंगे, only and only due to pressure. वो घड़ी चलती है ना, एक स्क्रीन पे एक घड़ी चल रही होती है, एक टाइमर होता है जिसपे कि धीरे धीरे टाइम कम हो रहा होता है। वो एक ऐसा प्रेशर माइंड में रहता है कि आप नॉर्मल बिहेव नहीं कर पाते हैं और नॉर्मली जिन चीज़ों क्वेश्चंस को आप सॉल्व कर सकते हैं Exam आवर्स में आप नहीं करते हैं, नहीं कर पाते हैं, या आपसे गलतियां हो जाती हैं। इसका क्या समाधान है? इसका समाधान है प्रैक्टिस। कैसी प्रैक्टिस? प्रेशर में प्रैक्टिस। अब प्रेशर में प्रैक्टिस दो तरीके से हो सकती है। या तो आप जब प्रैक्टिस कर रहे हैं तो वॉशरूम में जाएं, मजाक कर रहा हूं, ये वो वाला प्रेशर नहीं है। प्रेशर में प्रैक्टिस दो तरीके से हो सकती है। पहला ये, आप जब टेस्ट सीरीज दे रहे हैं और आप में एक कांस्टेंट वो पॉइंट है कि यार हर क्वेश्चन इतने सारे लोग सॉल्व करेंगे, मेरी क्या रैंक, मेरी क्या marks. Although I have advised कि वो नहीं सोचना है, बट मैं जानता हूं कई लोगों के माइंड में वो रहता है। तो टेस्ट सीरीज आपको उस तरीके के प्रेशर के लिए क्रिएट के लिए रेडी करेगा। लेकिन एक प्रेशर जो टाइम का प्रेशर होता है, घड़ी टिक हो रही है कंटिन्यूअसली, उसका प्रेशर होता है, बहुत से aspirants को वो प्रेशर भी अपने मन से निकालना होगा। वो कैसे निकलेगा? उसके लिए Exergic सब स्टूडेंट्स के लिए यूट्यूब पे लाइव प्रैक्टिस सेशंस कंडक्ट करवा रहा है। लाइव प्रैक्टिस सेशन कोई नई चीज नहीं है हमारे लिए, Exergic के कोर्स के अंदर लाइव प्रैक्टिस सेशन बहुत टाइम से हैं, बट हाँ ये प्रैक्टिस सेशन हम सबके लिए फ्री यूट्यूब पे कंडक्ट करवा रहे हैं। ऑलरेडी इसका एक प्रैक्टिस सेशन हो चुका है Strength of Materials का, बहुत ही फैबुलस रिस्पॉन्स रहा है स्टूडेंट्स का। हमने सोचा ही था, इवन फर्स्ट जो प्रैक्टिस सेशन कराया उसके लिए कुछ भी मैंने अनाउंस नहीं किया, कुछ भी वीडियो बना के इन्फॉर्म नहीं किया, आई जस्ट कंडक्टेड इट और देखा कि कैसा रिस्पॉन्स है। उसके बाद मैंने सोचा कि वी विल प्लान कि इसको कंटिन्यू करें या ना करें। और जैसा कि देखा, बिना Announcement के, बिना किसी भी तरीके की इंफॉर्मेशन के प्रैक्टिस सेशन हमने यूट्यूब पे लाइव कंडक्ट करवाया और सुपर रिस्पॉन्स आया। ईमेल पे भी रिस्पॉन्स आया। इवन जब मैं क्लास ले रहा था एक लाइव क्लास में, स्टूडेंट्स ने भी, Exergic के स्टूडेंट्स, क्योंकि वो भी फिर अटेंड कर रहे हैं फ्री में जो है, तो उन्होंने भी कहा कि सर बहुत सही लगा, काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस रहा। देन आई डिसाइडेड कि चलो इसको कैरी ऑन करते हैं इस इनिशिएटिव को सारे स्टूडेंट्स के लिए। तो almost every Friday evening 8 PM every week Exergic के यूट्यूब चैनल पे लाइव प्रैक्टिस सेशन होगा GATE Mechanical Engineering के किसी न किसी एक सब्जेक्ट का। आपको पेन और पेपर लेके रेडी रहना है। उस लाइव प्रैक्टिस सेशन में क्वेश्चन सॉल्व होंगे लाइव, जहां पे हर क्वेश्चन के लिए थ्री मिनट्स का टाइमर दिया जाएगा। कुछ क्वेश्चंस इजी होंगे जो शायद एक डेढ़ मिनट में हो जाए और कुछ शायद तीन मिनट में ना हो, विच इज फाइन. पर्पज ये नहीं है कि आपको वो ही तीन मिनट के अंदर ही सारे क्वेश्चन सॉल्व करने हैं। पर्पज ये है कि आपका माइंड प्रेशर में भी क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए रेडी रहे। ट्रस्ट मी, जैसे क्वेश्चंस हमने रखे हैं वो ऐसे क्वेश्चंस नहीं हैं जो बहुत डिफिकल्ट हैं, अबव GATE लेवल हैं, कोई सॉल्व ही नहीं कर पाएगा तीन मिनट में। अगर आप सही प्रेशर सिचुएशन से डील करते हैं तो आप थ्री मिनट्स में उन क्वेश्चंस को सॉल्व कर पाएंगे। तो आपको ये इंश्योर करना है कि जो भी प्रैक्टिस सेशन कंडक्ट हो आप उसको लाइव या मे बी एक दो दिन में अटेंड कर लें, क्योंकि टू इंश्योर कि आप उसको ग्रांटेड ना लें इस फ्री इनिशिएटिव को। प्रैक्टिस सेशन जो कंडक्ट होंगे वो सात से दस दिन के अंदर यूट्यूब से हट जाएंगे। तो आप ऐसा बिल्कुल भी नहीं सोचें कि यूट्यूब में पड़ा है आराम से मैं एक दो महीने में अटेंड करूंगा। आप उसको लाइव अटेंड कीजिए। सब्जेक्ट्स हम ऐसे ही सेलेक्ट कर रहे हैं जो आपने ऑलमोस्ट अब तक कवर कर लिए होंगे, ऐसे कोर या बेसिक सब्जेक्ट्स ही वहां पे टच हो रहे हैं। तो मेक श्योर कीजिए कि जो भी लाइव प्रैक्टिस सेशन कंडक्ट हो आप उसे मिस ना करें। आप Exergic के कम्युनिटी टैब जो है चैनल का उस पर देख सकते हैं जो अपडेट्स होंगी प्रैक्टिस सेशन की, स्टूडेंट सेंटर पे भी आप देख सकते हैं। और ऑब्वियसली अगर आप चैनल पे सब्सक्राइब्ड हैं तो कोई भी आपको नोटिफिकेशन जो होगा उससे रिलेटेड वो आ जाएगा। But obviously it is better कि आपको पहले से पता हो। तो कम्युनिटी जो टैब है आप उसको देखते रहिए और उस कम्युनिटी टैब से नेक्स्ट प्रैक्टिस सेशन के लिए रेडी रहिए। Friday 8 PM, see you there, all the best.